तिलकुट की सोंधी महक से गुलजार हुआ बाजार। बिक्रमगंज तिलकुट की सोंधी महक से गुलजार हुआ अनुमंडल क्षेत्र के सभी बाजार। मकर संक्रांति का पर्व नजदीक आ गया है। पर्व को लेकर अनुमंडल क्षेत्र के सभी बाजारों में चहल पहल शुरू हो गई है। बाजारों में सोंधी तिल की महक से लोग सर सराबोर हो रहे हैं। आगामी 14 जनवरी यानी गुरुवार को मकर संक्रांति का पर्व है। मकर संक्रांति का पर्व नजदीक आ गया है। पर्व में महज सात दिन शेष रह गए हैं। ऐसे में बाजार में तिलकुट बनाने का काम तेज कर दिया गया है। इस व्यवसाय से जुड़े दुकानदार तिल सामग्री के निर्माण में दिन रात मेहनत कर रहे हैं। सुबह से देर रात तक तिलकुट निर्माण का काम जारी है। मकर संक्रांति में तिल खाने को जहां धर्म से जोड़ा गया है, वहीं ठंड के मौसम में तिल व तिल निर्मित सामग्री लोगों की सेहत के लिए लाभदायक भी माना गया है। तिलकुट दुकानों पर ग्राहकों की भीड़ लगनी शुरू हो गई है। सभी अपने सगे संबंधी और इष्ट मित्रों के पास तिलकुट भेज रहे हैं। इस पर्व में लोग इसके साथ चूड़ा दही भी रिश्तेदार के पास पहुंचाने का काम करते हैं। बिक्रमगंज, काराकाट, गोडारी, संझौली, रायपुर, सूर्यपुरा एवं नासरीगंज में तिलकुट की कई दुकानें हैं। इसके अलावा मोथा अंदर बाजार व नासरीगंज अरवल रोड में भी तिलकुट की दुकानें सज गई हैं। बिक्रमगंज बाजार के मनोज तिलकुट भंडार के संचालक मनोज प्रसाद कहते हैं कि चीनी व तिल के दामों में पिछले साल की अपेक्षा इस वर्ष अधिक बढ़ोतरी हुई है।